ने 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 दुनिया के आप पहले बाप होगे जो अपनी बेटी को इस तरह से ठग रहे हो आपकी उनकी पैसो पे नजर है तो आरके की बीवी को खुद पसा लीजे मेरी बली क्यों चड़ा रहे है आएंदा मुझे अपनी परीमत बोलना ओके मंगनी हुई है तो मूँ तो मिठा करवाईए मैडम बंटू मैं कोई राज आया है यह वही राज है जो मैडम पर राज करेगा तो तुम धिंडोरा पीटना बंद करोगे अच्छा मैडम सौरी हाई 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 मुबारक हो सर ओके हलो हाई कर दो लगता है यह लड़की कौन है अभी पुछता अब रुक तेरा कोई भुरोस नहीं आजा मुझे उसकी बहन लगती है इसकर ऐसे चूरी है एक्स गर्फ्रेंड लगती है खोने वाले बीवी से मिलवा रहा है तो क्या आप काफी अब यह काफी नहीं पीते है ओ दो चाए मुझे चाए पसंदेगा एक काफी एक चाए मम्मी ने भीजा है बोलाए कि देख रहा हूं हमें मम्मी ने भीजा है I mean मेरी आँटी ने मैं यही कह रहा था यहीड यहीड अीजु टो मा के पल्लू से बंदा है बंटू मैडम? जाबी भरने पर बंदर भी खुद बोलता है, इसने तो उसके लिए भी एक लड़की रखी है माडम, कुछ सुनाई दे रहे क्या पता नहीं है, सुहाग रात पर और किस-किस को मदद के लिए लाएगा डबल ने, ट्रिपल मुबारक पंटू, मेरी लाइफ दभा होने वारी और तुम मेरा मजाख बना रहे हो मजाख मजाख में सगाई किया आपने, मजाख मैंने बनाया या आपने बनाया तो मिनट में अंदर आओ और मीटिंग का छुटा बहाना बना कि इंसे चटकारा दिलवाओ तो मिनट में अंदर आजाना इसे चेल नहीं पार अमुल्या या कमिंग मा की साड़ी तुम्हें पहननी होगी उनकी पहनी मैं क्यों पहनू पहनी हुई नहीं साड़ी है शगुन है हाँ शगुन है मैडम शेकर सर को बात करनी है यहाँ कम इन प्रीज रविंद्र सर को ही बताओ क्या हुए मैडम आपकी टूरिजम फाइन्स कोपरेशन की मीटिंग है बहुत बिजी हूँ अ कब है एक घंटे में मैडम जाना होगा जल्दी क्या है बहुत टाइम है बैठो ट्राफिक बहुत है तैयारी भी तो करनी है बहुत ज़रूरी मीटिंग है उनका ओफिस का है यही को चालिस किलो मीटर एक्जाक्टली का है वो अपना बड़ा वाला ब्रिज है न है वहां से लिफ्ट लेके आप ब्रिज के नीचे चादर बिछा के मीटिंग करने वाले है छोड़ो ना सर मैडम आपने जैसा बोला हमने किया दो मिनिट में बहाना बना के आपको बुलाने के लिए आ गया लेकिन ये दोनों इकने सवाल क्यों कर रहे है मैडम ने कहा कि जूट बोलना है आपने कहा कि आपको बहुत experience है और फिर सारा राइता पहला दिया हमने मैडम जूट बोलना मुझसे नहीं होगा रविंद्र सर मैंने आपसे कहा था न मुझे नहीं कहा अब याद कि आपको एक्चुली मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा ये तो शायद मुझे जाना चाहिए हाँ